देश में जब से नई सरकार आई है, जब से भारतीय जनता पार्टी गठबंधन की सरकार में आई है, narendra modi तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, तब से लेकर आज तक Uttar pradesh के डिप्टी सीएम Keshav prasad maurya का मिजाज बदला हुआ है। Keshav prasad maurya लंबे वक्त तक दिल्ली में रहे, Uttar pradesh में कई बैठकों से गायब रहे, यहां तक कि कैबिनेट मीटिंग में भी Keshav prasad maurya की कुर्सी खाली रही और वो दिल्ली में डेरा डाले रहे। कहा गया कि वो बीएल संतोष से मुलाकात कर रहे हैं, जेपी नड्डा से मुलाकात कर रहे हैं और उसके बाद भी वो लखनऊ में नजर नहीं आए। हालांकि इस बीच एक दो दिन के लिए वो लखनऊ में रहे, लेकिन किसी भी तरह की मीटिंग में शिरकत करते नजर नहीं आए और उसके बाद सीधे प्रधानमंत्री narendra modi के मंच पर वाराणसी में Keshav prasad maurya नजर आए। लेकिन इन दिनों सोशल मीडिया पर Keshav prasad maurya के एक्स अकाउंट पर जो कुछ लिखा जा रहा है वो Uttar pradesh की सियासत में हलचल बढ़ाने वाला है, सियासी सरगर्मी पैदा करने वाला है। अब आप सोच रहे होंगे कि Keshav prasad maurya ने आखिर ऐसा क्या कह दिया, Keshav prasad maurya ने आखिर ऐसा क्या कह दिया। तो हम आपको एक एक करके Keshav prasad maurya के कुछ पोस्ट दिखाना चाहते हैं जिनको आप देखें और ये समझने की कोशिश करें कि आखिर Keshav prasad maurya के मन में, Keshav prasad maurya के मस्तिष्क में चल क्या कुछ रहा है। Keshav prasad maurya ने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा, मैं हिम्मत अभी हारा नहीं। आखिर वो किस हिम्मत को हारने और न हारने की बात कर रहे हैं? आखिर Keshav prasad maurya की हिम्मत कहां पर हार रही थी? Keshav prasad maurya ने जब ये लाइन लिखी तो तमाम तरह के मतलब निकाले गए। उन्होंने लिखा कि मैं हिम्मत अभी हारा नहीं हूं। और इसके बाद एक और पोस्ट, जीत कर दिखाओ उनको जो तुम्हारी हार का इंतजार कर रहे हैं। अब Keshav prasad maurya Uttar pradesh के डिप्टी सीएम हैं और इनकी हार का इंतजार कौन कर रहा है? ये निशाना किस पर है? ये हमला किस पर है? बिना नाम लिए Keshav prasad maurya ने आखिर किसके लिए कहा है? कौन है जो Keshav prasad maurya की हार का इंतजार कर रहा है? और Keshav prasad maurya यहीं तक नहीं रुके, आगे उन्होंने क्या लिखा, कल को आसान बनाने के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी ही पड़ेगी। क्या Keshav prasad maurya अपने आने वाले कल को सुनहरा और मजबूत बनाना चाहते हैं और उसके लिए दिल्ली से लेकर लखनऊ और लखनऊ से लेकर बनारस तक ये पूरी दौड़ उन्होंने लगाई है। और आगे देखिए, आगे Keshav prasad maurya ने लिखा कि मनुष्य को चाहिए कि वो परिस्थितियों से लड़े, एक स्वप्न टूटे तो दूसरा गढ़े। Keshav prasad maurya का मुख्यमंत्री बनने का सपना एक बार नहीं दो बार टूटा है, ये तो हर कोई जानता है। तो क्या Keshav prasad maurya एक बार फिर कोई बड़ा सपना देख रहे हैं, कोई नया सपना गढ़ रहे हैं और उस सपने के सहारे Keshav prasad maurya अपने कद और अपने पद को मजबूत करना चाहते हैं? और दोस्तों एक और सोशल मीडिया पर उनका पोस्ट है, मैं यहां वादे लेकर नहीं इरादे लेकर आया हूं। अब आप सोचिए, Keshav prasad maurya दिल्ली से कौन से इरादे लेकर आए हैं? इतने दिनों तक वो दिल्ली में रहे, आखिर वो कौन सा वादा लेकर आए, कौन सा इरादा लेकर आए जिसके बाद से Keshav prasad maurya इतने ज्यादा ऊर्जावान नजर आ रहे हैं?
दरअसल केशव प्रसाद मौर्य को लेकर तरह तरह की संभावनाएं सियासी गलियारों में चल रही हैं, जिसमें तीन संभावनाएं सबसे ज्यादा चर्चा में हैं। पहली संभावना है कि केशव प्रसाद मौर्य क्योंकि उत्तर प्रदेश से आते हैं, ओबीसी जाति से आते हैं, तो उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा सकता है। हालांकि इसके बारे में कोई बहुत मजबूत बात निकलकर अभी तक सामने नहीं आई। दूसरा, यह कहा जा रहा है कि केशव प्रसाद मौर्य को भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। केशव प्रसाद मौर्य इसके पहले भी प्रदेश अध्यक्ष थे 2016 से 2017 तक, और 2017 में उन्हीं के नेतृत्व में बीजेपी ने 325 सीटों पर जीत हासिल की थी और प्रचंड बहुमत की सरकार बनी, लेकिन मुख्यमंत्री बने योगी आदित्यनाथ। और तीसरी जो संभावना चल रही है वो ये कि क्योंकि जितिन प्रसाद ने पीडब्ल्यूडी मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है, वो केंद्र सरकार में मंत्री बन गए हैं, तो पीडब्ल्यूडी विभाग उत्तर प्रदेश में खाली पड़ा है। केशव प्रसाद मौर्य की नजर पीडब्ल्यूडी विभाग पर भी है कि वो विभाग उनको मिल जाए। हालांकि इस लिस्ट में कई नेताओं के नाम है, लेकिन जिस तरह से सोशल मीडिया पर अपने एक्स अकाउंट पर केशव प्रसाद मौर्य हर रोज नई-नई लाइनें लिख रहे हैं और ऐसी लाइनें लिख रहे हैं जो किसी पर निशाना साध रही हैं, किसी को चुभ रही हैं, तो इन सब के बाद ये चर्चा होनी लाजमी है कि आखिर केशव प्रसाद मौर्य के मन में चल क्या रहा है और केशव प्रसाद मौर्य दिल्ली आला कमान से कौन सा वादा लेकर के आए हैं जिसने उनके इरादों को मजबूत कर दिया है। दोस्तों, ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम चंद्रकांत है। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नमस्कार।